पवन सिंग को लेकर भिड़ी गई जोती सिंग और पवन सिंग की मा जी हाँ पवन सिंग को लेकर आज कल पवन सिंग के ही घर में घमासान छिड़ा हुआ है अभी तक तो आपने देखा होगा कि पवन सिंग को लेकर भोजपुरी इंडस्ट्री में हिरोईने लड़ा करती थी लेकिन अब आप ये पहली बार सुन रहे होंगे कि पवन सिंग को लेकर पवन सिंग के घर में ही घमासान छिड़ चुका है इसके पीछे रीजन बताया जारा है जोती सिंग और पवन सिंग की मा के बीच पटरी नखाना है और इसका सबसे बड़ा खामियासा अगर किसी को भुगतना पड़ रहा है तो वो पवन सिंग को भाई पवन सिंग किसके पक्ष्रे बोले पतनी के या मा के वैसे सास और कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये तो अमूमन सभी घर की कहानी है लेकिन पवन सिंग के लिए ये बात इसलिए बहुत बड़ी है क्योंकि पवन सिंग अपनी मा को भगवान का दर्जा देते है अब पवन सिंग के लिए उनकी मा का दर्जा आप इसी बास से अंदाजा लगा सकते हैं पवन सिंग को छोड़ कर पवन सिंग ने सिर्फ मा की खुशी के लिए जोती सिंग से शादी की मा के पसंद की लड़की से शादी की अब उसी लड़की से उनकी मा की पट नहीं रही है घर में आए दिन कुछ न कुछ बात का बखेडा बन जाता है इस बात का अंदाजा तो मेडिया में बहुत पहले ही लोगों को हो गया था कि बलिया में होते हुए भी आरा छट के मौके पर जब पवन सिंग की पतनी नहीं पहुची तो सभी को लगा कि दाल में कुछ काला है लेकिन किसी को यह नहीं पता था कि पवन सिंग की मा और उनकी पत्नी के बीच इतनी बड़े मत्भेदा चुके हैं पवन सिंग के लिए स्थितियां पहले से थोड़ी तो अलग हुई हैं अक्ष्रा उनकी लाइफ में थी तो वो उनके घर का मैटर नहीं था लेकिन भाई अब घर पे आते ही अगर कला सुनेंगे तो मूड तो आफ होगा ही और वो भी पवन सिंग की मा के लिए तो भाई तो भाई मा के लिए तो हर एक बेटा उनके दिल का टुकडा ही होता है इसलिए सुनने में आया है कि पवन सिंग की मा जादा से जादा टाइम आरा में ही बिताती है और पवन सिंग को अगर मिलना होता है तो बु भाई बहुत कम आती हैं भाई इस खबर में कितना ही सच्चाई है और कितना फसाना इसकी पुस्टी हम तो नहीं करते लेकिन अगर ये बाते हैं तो भाई पवन सिंग के लिए तो थोड़ी चिंता की बात जरूर है भूच पुरिज़त की होट और मसाले दर गौसिप चले हमे सिब्स्राइड करता बिल्कुन्ण भिल्युट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्